नमस्कार स्वागते आपका हिंद भारत में मैं हूँ आपके साथ तनुशर्मा अमेरिका में होने वाले चुनाव में डोनल्ड ट्रम्प की जीत होने वाली है ऐसा हमारा नहीं बल्कि एक टेलिवेंजलिस्ट पैट रोबर्सन का है उन्होंने यह तक दावा किया है कि आने वाले पाँच सालों में पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी उन्होंने यह कहा कि एक एस्टराइड धर्ती से टकराएगा जिसकी वजहाँ से दुनिया पाँच सालों में खत्म हो जाएगी आई जानते हैं पूरा क्या है मामला खत्म होने तक की भविश्यवानी कर डाली रोबर्सन का कहना है कि 3 नवंबर को होने वाले चनाओ में रिपब्लिकन केंडिडेट डोनल्ड ट्रम्प जीत हासिल करेंगे यही नहीं उनका कहना है कि 5 साल बार एक एस्ट्राइट धर्ती से टकराएगा और धर्ती पर जीवन खत्म हो जाएगा 90 साल के पेट ने कहा कि ट्रम्प चुनाव जीतने वाले हैं और इसमें कोई शक्त नहीं है लेकिन लोगों को फिर भी घर से निकल कर वोट डालने जाना चाहिए उनका दावा अभी तक सामने आए ओपीनियन पॉल से अलग है जिन में डेमोक्रेट केंडिडेट जो बिडेन आगे निकलते दिख रहे हैं पेट ने यहां तक कह डाला कि चुनाओ के बाद हिंसा भी होगी यही नहीं उनका कहना है कि टरंप को मारने के लिए दो बार कोशिश की जाएगी पेट यहां नहीं रुखे उन्होंने कहा अगले पांच साल तक धर्ती पर शान्ती रहेगी और उसके बाद एक एस्ट्राइट धर्ती से टकराएगा और दुनिया खत्म हो जाएगी वहीं अमेरिका के रास्टपती पत के लिए उम्मिदवारों की बीच 22 अक्टूबर को अंतिम बहस से पहले बहस संचालित करने वाले आयोग ने नए नियमों की घोशना की है इनके तहट प्रतिध्वंदी वक्ताओ के माइक्रोफोन स्पीकर दो मिनट के लिए बंद कर दिये जाएंगे ताकि अपना पक्ष रखने जा रहा उम्मीदवार अपनी बात की शिर्वाद निर्बाद तरीके से कर सके आपको बता दे पैट रोबर्सन पहले भी तीन दावे ऐसे ही कर चुके हैं जिन में उन्होंने दुनिया खत्म होने की बात कही है लेकिन इसमें कितनी सचाई है यह तो वक्त ही बताएगा फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हिंद भारत